मेरे प्यारे बच्चों आ जाओ आ जाओ आ जाओ। आज हम क्लास 9 का Physics का पहला चैप्टर मोशन स्टार्ट करेंगे और एनसीईआरटी के हिसाब से वो चैप्टर नंबर 8 है। और आज जो लेवल होगा वो LEVEL-03। मैं बता देता हूँ, Motion Physics class -9 LEVEL-3। मेरा जिस चैप्टर के ऊपर LEVEL-03 टैग लग जाए, जिसको इंटरेस्ट है सिर्फ वही बच्चे इस क्लास को फॉलो करना। जिनको थोड़ा टफ लगता है साइंस, Physics, केमिस्ट्री, मैथ्स जो भी है, हो सकता है उनके लिए आर्ट्स इजी है कि कॉमर्स इजी है। आपको कोई भी अच्छा लग सकता है, आप कोई भी फील्ड में बहुत अच्छा कर सकते हो। आपको Physics उतना अच्छा नहीं भी लग सकता है, तो इस क्लास को फॉलो मत करना। ये LEVEL-3 के हैं और हार्डर लेवल होंगे। और ऑब्वियसली मैं ये बताना चाहूँगा, मेरा कोई भी LEVEL-03 हार्डर लेवल जिनको साइंस टफ लगता है वो फॉलो मत करना, सिर्फ मीडियम और इजी वाला कर लेना। ए वाला LEVEL-3 को छोड़ देना। LEVEL-3 में रहेंगे वही सेम चीज़ बट थोड़ा हार्डर। स्टार्ट करते हैं LEVEL-3 motion class 9 science. पहला मैं डेफिनेशन देख लेता हूँ। Motion, an object change its position over time. ये क्लास 5 टू 8 तक आप लोगों को पता था कि कोई भी ऑब्जेक्ट, जैसे मैं हूं, ये अगर मैं पोजीशन चेंज कर रहा हूं विथ रेस्पेक्ट टू टाइम तो उसको आप मोशन बोलते थे। अब आ जाएगा with respect to reference point, यानी कि आपको अगर कोई मोशन को डिफाइन करना है, बस इसको ही हम डिफाइन करते हैं मोशन के हिसाब से। अगर कोई किसी भी चीज़ को आपको मोशन डिफाइन करना है तो आपको रेफरेंस पॉइंट मैंडेटरी है। जैसे कि मैं लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी से 5 किलोमीटर दूरी पे खड़ा हूँ और विद इन टू मिनट मैं पहुँच जाऊँगा, बस हो गया। मैं लाइब्रेरी से फाइव किलोमीटर दूरी पे खड़ा हूँ, टू मिनट में पहुँच जाऊँगा। तो आपने रेफरेंस पॉइंट बता दिया कि लाइब्रेरी के पास। तो कोई रेफरेंस पॉइंट छोड़ के कुछ होता भी नहीं है, मतलब पहुँच जाओगे, मतलब आप मोशन में हो, कब तक पहुंचोगे, कितना डिस्टेंस में पहुंचोगे। आप चेंज पोजीशन चेंज कर रहे हो क्योंकि पाँच मिनट पाँच किलोमीटर जा रहे हो, दो मिनट टाइम ले रहे हो और लाइब्रेरी में पहुँच रहे हो, लाइब्रेरी रेफरेंस पॉइंट। अब रेफरेंस पॉइंट का रेफरेंस पॉइंट के बारे में हम जानते हैं। चलो, तो रेफरेंस पॉइंट क्या है? देखो, कोई भी चीज दुनिया में, कोई भी चीज, कोई भी बातें, कुछ भी आप कहते हो तो with respect to something, I mean this teacher is very good, तो आप teachers base, suppose the teacher A is very good with respect to someone, I mean वो वर्ल्ड क्लास नहीं हो सकते, वो madam madam is very good, बहुत अच्छी है, लेकिन मैडम बहुत अच्छी है किसी की रेस्पेक्ट में, मतलब आप जितने टीचर के पास पढ़ते हो उनके रेस्पेक्ट में। आप इन जनरल पूरे वर्ल्ड में ऐसे बात नहीं कर सकते हो कि हाँ ठीक है, आप जितने को देखे हो उनके रेस्पेक्ट में, तो एक रेफरेंस चीज़ आ ही जाता है और ये रेफरेंस हमेशा रहता है। अब मैं बोला आपको सबसे पहले कि मैं ए मैं मोशन में हूँ। अब बताओ, ए तो मेरा मोशन है, ठीक है, तो मैं किसके रेस्पेक्ट में मोशन में हूँ, और ए जो मोशन है जो टाइम के साथ साथ चेंज हो रहा है, ये मेरा किस चीज़ के रेस्पेक्ट में? एक्चुअली मेरा जो रूम है, इस रूम के अंदर ये वॉल्स है और जो फ्लोर है, ये अगर मैं मान लेता हूँ कि ये रेस्ट पोजीशन पर है, अगर मेरा रूम, वॉल्स, फ्लोर, एवरीथिंग जो है ये अगर एब्सोल्यूट रेस्ट पोजीशन पर है तो मैं ऑब्वियसली मोशन में हूं। अगर, अगर ये रूम, वॉल्स, एवरीथिंग अगर ये एब्सोल्यूट रेस्ट में नहीं है, अगर ये एब्सोल्यूट रेस्ट में नहीं है, तब मैं मोशन में हूं, मेरे साथ साथ ये जो वॉल्स, मेरा रूम, मेरा फ्लोर सब अगर मूव कर रहे हैं, तो सपोज ये जो रूम है, ठीक से समझो, सपोज मेरा ये रूम ये इस डायरेक्शन में moving, moving towards, moving towards X, I mean X direction, and I am also the and the man moving towards X. ये भी एक्स डायरेक्शन में जा रहे हैं, मैं भी इस के साथ एक एक्स डायरेक्शन में जा रहा हूं। तो एब्सोल्यूट रेस्ट में तो कोई नहीं है, यहाँ पे रेफरेंस पॉइंट का बात कैसे आ सकता है? अब इनका एग्जाम्पल भी आपको देते हैं। ये हम अर्थ के ऊपर हैं, we are on the earth. तो आप देखो अर्थ कोई एब्सोल्यूट अर्थ एब्सोल्यूट रेस्ट में है क्या? I think no, इसलिए मैंने काट दिया। अर्थ एब्सोल्यूट रेस्ट पे नहीं है। अर्थ रिवॉल्व हो रहा है सन के चारों तरफ। Earth is always revolving around the sun. So अगर अर्थ खुद एब्सोल्यूट रेस्ट पोजीशन पे नहीं है तो मैं अर्थ के ऊपर ही हूं, मेरा रूम अर्थ के ऊपर है, आपका स्कूल अर्थ के ऊपर है, आप भी इस अर्थ सरफेस के ऊपर हो, आप जा रहे हो, मतलब अर्थ के मूवमेंट और आपका मूवमेंट दोनों को एक साथ कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। अदरवाइज अर्थ का डायरेक्शन इस डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है और आप अर्थ के इस डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है आपका, तो ये दोनों का डायरेक्शन अलग है। आप अर्थ के ऊपर इस डायरेक्शन में जा रहे हो और अर्थ इस हिसाब से रोटेट कर रहे हैं कि मून का केस पकड़ लो, मून अर्थ के चारों तरफ रोटेट कर रहे हैं। तो कोई भी चीज एब्सोल्यूट रेस्ट में नहीं है। अगर कुछ भी चीज, कोई भी चीज एब्सोल्यूट रेस्ट पोजीशन पे नहीं है, तो जब हम मोशन का बात करते हैं तब हम एक फिक्स्ड रेफरेंस पॉइंट को पकड़ लेते हैं कि वो एब्सोल्यूट रेस्ट में है। जब मैंने ये डेफिनेशन दिया, an object changes position over time with respect to reference point, जो मेरा स्कूल न क्या लाइब्रेरी दिखाया था, ये लाइब्रेरी, इसको मैंने एक एब्सोल्यूट रेस्ट मान लिया था। एक्चुअली एब्सोल्यूट रेस्ट पोजीशन पे है ही नहीं। क्यों मैंने इसको एब्सोल्यूट रेस्ट पोजीशन पे लिया? क्योंकि इस मोशन को डिफाइन करना मुझे इजी हुआ। अदरवाइज इस कॉन्सेप्ट से मैं मोशन को, जो क्लास 9 का कॉन्सेप्ट है, उसमें मैं इसको डिफाइन नहीं कर सकता हूँ।
ये मेरा इस कारण के लिए हमने ये कंसीडर किए हैं। नेक्स्ट कंसिडरेशन, सबसे बड़ा कंसिडरेशन यही है कि तब हर एक चीज़ को हम तो कोई भी रेफरेंस पॉइंट, कुछ भी चीज़ को तो हम एब्सोल्यूट रेस्ट कह ही नहीं सकते। ऑब्वियसली कहना चाहिए बट हम कहते नहीं है। क्यों नहीं कहते? क्योंकि ये जो अर्थ है, ये इस अर्थ को हम कंसीडर कर लेते हैं एब्सोल्यूट रेस्ट में, जो अर्थ मेरे एब्सोल्यूट रेस्ट में है ही नहीं। जब मैं कंसीडर कर लेता हूँ, चलिए, जब ये एब्सोल्यूट रेस्ट में है ही नहीं, सिर्फ हमें इजी हो जाए चीज़ें समझाने के लिए इसलिए कंसीडर करते हैं कि अर्थ एब्सोल्यूट रेस्ट में है। जब अर्थ एब्सोल्यूट रेस्ट में, स्कूल एब्सोल्यूट रेस्ट में होंगे, आपका लाइब्रेरी एब्सोल्यूट रेस्ट में, रेस्ट में होंगे, theatre, park, garden, shopping mall, restaurants सब एब्सोल्यूट रेस्ट में होंगे। बट एक्चुअली अर्थ रिवॉल्व हो रहे हैं, moon same case absolute rest में नहीं है, मून भी रिवॉल्व कर रहे हैं around the earth, earth is revolving around the sun. तो मेरा अर्थ भी एब्सोल्यूट रेस्ट में नहीं है, मून भी एब्सोल्यूट रेस्ट में नहीं है। इसलिए क्लास 9, क्लास 10, क्लास 11, क्लास 12 के बाद अगर इंटरेस्ट रहेगा तो रिलेटिव वेलोसिटी, वेलोसिटी ये तो अभी 9 10 से ही जानना शुरू कर दोगे। रिलेटिव मोशन, अगर मूवमेंट मतलब दोनों ही मूव कर रहे हैं तो उस मोशन को कैसे कैलकुलेट कर सकते हो। आज तो बहुत इजी हो गया कि आप अर्थ को एब्सोल्यूट रेस्ट पकड़ के बहुत इजीली कैलकुलेट कर रहे हो। जब आपका दो मूव, मूविंग बॉडी आ जाएगा तब आप इस मोशन को कैस-, कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, कौन सा मैथमेटिकल इक्वेशन ला सकते हो, वो चीज़ आप लोगों को सीखनी है। इसके बाद रिलेटिव मोशन आ जाएगी, मोशन का uniform motion, non uniform motion, uniform, non uniform, और इसके बाद जो वन डी टू डी ये हम Class-9th में ही करेंगे, लेकिन इसके बाद थ्री डी आ जाएंगे, three D three dimensional motion ये हम आगे जाके करेंगे। इसके बाद क्लास इलेवन ट्वेल्व के बाद Physics के साथ जुड़े रहोगे तो क्लासिकल मैकेनिक्स, क्लासिकल मैकेनिक्स में बहुत कुछ देखने को मिलेगा। इस टाइप के रेफरेंस, रेफरेंस पॉइंट, वेरिएशन, मतलब रिलेटिव मोशन, रिलेटिव वेलोसिटी, सारी चीज आते रहेंगे। चलो तो और कुछ बात इससे बताते हैं। जैसे सपोज मेरा अर्थ रोटेट हो रहा है, अर्थ रोटेशन के ऊपर जितना कॉन्सेप्ट है मैं वो बताता जाता हूं, सुनते जाओ। एग्जाम में भी नहीं आएगा, कोई भी जगह पे नहीं आएगा, LEVEL-03 है, सिर्फ समझने की कोशिश करो। मान लो अर्थ किस टाइप का चीज है, एक बॉल ले लो, बॉल को एक थ्रेड से बांध दो, स्ट्रिंग से। अब उस बॉल को आप घुमा रहे हो ऐसे ऐसे ए। अब हमेशा देखना बॉल का एक नेचुरल टेंडेंसी रहेगा आपका हाथ से निकालने का, मतलब आपका हाथ इधर फिक्स्ड है और ऐसे घुमा रही हूँ मैं, तो अभी हाथों को ही घुमा रहा हूँ, लेकिन आप एक टाइम पे देखना हाथ फिक्स्ड रहेगा, बॉल ऐसे ऐसे घूमता रहेगा। तो इस बॉल का नेचुरल एक टेंडेंसी रहेगी कि वो जो पाथ है उस पाथ से वो निकालने का, मतलब बाहर जाने का। जब तक ये टेंशन, आपका हाथ का जो टेंशन है, जिसको हम टेंशन बोलते हैं, इस टेंशन ओवर होने के साथ साथ ही बॉल निकल जाएंगे। और ये जो आपका पाथ है, ये पाथ, इस पाथ को अगर आप मोशन के हिसाब से अर्थ के साथ कंपेयर करोगे तो क्या मिलेगा? और मून, अर्थ सन के अराउंड में ऐसे ही मूवमेंट हो रहा है, सेम जैसे मैं बॉल को ऐसे घुमा रहा था तो सन के चारों तरफ अर्थ भी चक्कर लगा रहे हैं, यही मोशन अर्थ का हमें दिखाई दे रहा है। चाहे इलिप्टिक है तो इलिप्टिक को आप अभी, इलिप्टिक मोशन को आप अभी सर्कुलर मोशन कंसिडर कर लो, क्योंकि आपको सोचने में इजी रहेगा। और ये भी समझ लो कि मून, मून, मून का भी इलिप्टिक मोशन है, तो मून का वो समझ लो, मून अर्थ के चारों तरफ रोटेट, मतलब रोटेट कर रहे हैं, तो सेम चीज है। और मून क्यों रोटेट कर पा रहे हैं? क्योंकि एक अर्थ का सेंटर से एक tension, I mean force moon के ऊपर एग्जर्ट हो रहे हैं, जिस कारण के लिए मून भाग के, के दूर कोई जगह, इस अट्रैक्शन के बाहर कोई जगह नहीं जा रहे, जो हम ग्रेविटेशन में और भी अच्छी तरह से पढ़ेंगे। लेकिन इधर हमें थोड़ा बहुत जानना है ग्रेविटेशन।
ये मून है, अर्थ के चारों तरफ राउंड लगा रहा है बॉल की तरह ही। तो एक जो फोर्स है सेंट्रल की तरफ, ये फोर्स ऑलवेज इस फोर्स के कारण मून उस सरफेस के बाहर नहीं जा रहे हैं, जो इलिप्टिकल सरफेस जो भी है उसको आप अभी सर्कुलर सर्कल मान के चल रहे हो कैलकुलेशन की इजी करने के लिए। तो ये जो फोर्स है, इस फोर्स के कारण मून हमेशा घूम रहे हैं और इस मूवमेंट के वजह से कुछ चेंजेस भी हमें दिखाई देते हैं। वो छोड़ दो, Physics में ही आ जाते हैं, क्या चेंजेस होता है वो तो अलग बात है, वो तो सबको दिखाई देते हैं। तो ये जो फोर्स है सेंटर की तरफ, मतलब सेंटर में जो फोर्स ऑफ फोर्स की, जिस फोर्स के कारण बॉल ऐसे घूम रहा था कि मून अर्थ के चारों तरफ घूम रहे हैं, कि अर्थ सन के चारों तरफ, आ, मूव कर रहे हैं, इस अंदर तक जो फोर्स है, जो इनवर्ड, इनवर्ड फोर्स, इसको हम कहते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स। ये ग्रेविटेशन में आएगा, बट मेरा इधर कहने का कुछ और कारण है। और एक बाहर की तरह भी फोर्स एक्ट कर रहे हैं। कैसे? जब मैं इस, इसको घुमाऊंगा ऐसे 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 घुमा रहे कि ऐसे घुमा रहे, तो ये अगर बॉल इधर से निकल जाए तो स्ट्रेट निकलेगा, कोई भी पॉइंट से बॉल इधर से निकल रहे, ए, ऐसे निकल जाएगा, अगर इधर से ऐसे निकल जाएगा, इधर से ऐसे निकल जाएगा, तो वही है मेरा। तो अगर मैं इसको ड्रॉ करूं बहुत अच्छे से तो कैसे बनेगा? इधर तो थोड़ा गंदा हो गया, इधर दिखाता हूँ, सेंट्रल ये हो गया मेरा, और सेंट्रल की तरह मतलब ये इस डायरेक्शन में, ये आउटवर्ड डायरेक्शन में, इसको हम सेंट्रीपिटल फोर्स, इसको हम सेंट्रीफ्यूगल, ठीक है, यहां तक हम जान गए। इसको हम मिटा देते हैं, ये रहेगा मेरा।
अब हम आ जाते हैं रेफरेंस पॉइंट के बारे में, और कुछ नहीं बताएंगे। रेफरेंस पॉइंट वही है जो आप कोई भी चीज़ को फिक्स्ड मान के उसके बाद मतलब एब्सोल्यूट रेस्ट मान के उसके बाद उस हिसाब से पकड़ के चल रहे हो। एक्चुअली एब्सोल्यूट रेस्ट में कुछ भी चीज़ नहीं है, तो रेफरेंस पॉइंट आपका जो होगा वो भी मोशन में रहेंगे। लेकिन आप कैलकुलेशन इजी करने के लिए क्लास 9 से 9 में इवन आगे जाके भी कुछ कुछ जगह पे आप एब्सोल्यूट रेस्ट एज्यूम करके चलोगे। अब मेरा आ जाते हैं ये सारी चीज़ें जब हम रिजॉल्व करते हैं, रिजॉल्व मतलब रिजॉल्व मतलब वही है कि आपको कोई भी चीज़ प्रॉब्लम आ जाए, मतलब कुछ ओपन प्रॉब्लम आ जाए आपके सामने फ्यूचर में जाके बहुत सारे ओपन प्रॉब्लम आएंगे। ओपन प्रॉब्लम मतलब 90 इयर्स का ओपन प्रॉब्लम है, मतलब 90 इयर्स में वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। आप लोगों के हाथ में आएंगे। जो Physics में ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हो, सॉल्व उसी को करना है, हमने कर नहीं पाया, बहुतों ने, हम लोगों ने फेलियर हुए, लेकिन बच्चे आप लोगों को करना है। बहुत सारे ओपन प्रॉब्लम मार्केट में है, वर्ल्ड में है, इवन Physics में, मैथमेटिक्स में, प्रोबेबिलिटी में, स्टैटिस्टिक्स में, बहुत जगह पे बहुत सारे ओपन प्रॉब्लम है। आप कभी भी कोई भी चीज़ पकड़ लो और शुरू करो रिसर्च, लेकिन क्लास 9 में नहीं, थोड़ा और सीख लो, जान लो। तो अब इधर हम vector quantity and scalar quantity, video लंबा चलेगा, लास्ट तक देखना जिनको इंटरेस्ट है। जिनको इंटरेस्ट नहीं है साइंस के ऊपर वो तो पहले शुरू में ही काट जाना, ये सब कोई काम के नहीं है क्लास 9 के मोशन के चैप्टर के साथ, एग्जाम के साथ। सिर्फ जिनको इंटरेस्ट है वही रहना, बाकी कोई टाइम पास करके कोई फायदा नहीं है, फिर कुछ समझ में नहीं आएगा। तो वेक्टर क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी क्या है? Vector, vector quantity is a quantity which has, which has, which has both magnitude and direction, which has both magnitude and direction, scalar quantity which has only magnitude and no direction. लिखने का जरूरत नहीं, which is बस which is only magnitude बहुत है। <clears throat> तब magnitude and direction mainly scalar quantity में तो आप लोगों को देखे ही वो बहुत सारे चीज आते हैं। वर्क, स्केलर क्वांटिटी के डिस्टेंस, तेरह मीटर, पाँच मीटर, दस metre, four metre, two metre, one metre, everything is under distance one metre. तो obviously scalar quantity, nothing else. Temperature, okay, बहुत सारी चीज जिसका कोई डायरेक्शन जिनका जरूरत नहीं होता है उनको तो आप डायरेक्टली बोल दो कि ये मास, वॉल्यूम, ये सारी चीज स्केलर क्वांटिटी के अंदर आता है। वेक्टर क्वांटिटी के अंदर क्या क्या आता है? वेक्टर के अंदर जो जो आते हैं, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, इस टाइप के एक्सेलरेशन, जहां पे हमें मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों मेंशन करना पड़ता है, अदरवाइज नहीं पूरा का पूरा ही गलत हो जाता है। वेक्टर का कंसेप्ट क्यों मैं बता रहा हूँ, क्लास नाइन में कितना तक आएगा, इसमें इसका काम बहुत कम है, लेकिन एक कॉन्सेप्ट छोड़ के आपको बहुत सारी चीज को एकदम उनका मीनिंग, मतलब अंदर से उसका मीनिंग क्या समझाना चाहते हैं ये आपको समझ में नहीं आएगा। और क्लास इलेवन में जाके टेन से ही जैसे आप ट्रिग्नोमेट्री सीख जाओगे तो वेक्टर से ही आप सारी चीज को रिजॉल्व कर पाओगे। कोई भी चीज, कोई भी कैलकुलेशन, कोई भी मैथमेटिकल एक्सप्रेशन सॉल्व करना, सारी चीज आप वेक्टरिकली उसको सॉल्व करने का, रिजॉल्व करने का कोशिश करोगे। कैसे, मैं उस चीज में आ जाता हूँ। स्केलर तो छोड़ ही देता हूँ, स्केलर का कुछ भी नहीं है, स्केलर आप जानते ही हो सारी चीज। सेंट्रीपिटल सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को मैं इधर मिटा देता हूँ। देखो तो वेक्टर का एक मैग्नीट्यूड होगा। अगर मेरा डिस्टेंस था, डिस्टेंस का डेफिनेशन मैं और नहीं लिख रहा हूँ, ए डिस्टेंस तो फाइव किलोमीटर डिस्टेंस, तो इजीली आप बोल देते थे distance is equal to five kilometre. But जब ये मैंने बताया कि ए टू बी का डिस्प्लेसमेंट बता दो, तब आपने वो बताया कि डिस्प्लेसमेंट ए भी मान लो फाइव किलोमीटर है, तो displacement is equal to five kilometre towards, अगर ऑब्जेक्ट यहां से इस डायरेक्शन में चलना शुरू किया था, फाइव किलोमीटर टूवर्ड्स बी, ये सिंबल अभी नहीं देंगे, टूवर्ड्स बी। और अगर ऑब्जेक्ट फिर बी से ए पॉइंट में वापस आ गया तो आप बोल दोगे displacement is equal to zero. Object B point से ए पॉइंट में बैक कर गया तो आप सिंपली बता दोगे डिस्प्लेसमेंट जीरो। ये आप जानते थे, बहुत इजी कॉन्सेप्ट था।
अब मैं आ जाता हूं कि वेक्टर का कॉन्सेप्ट कैसे है। डायरेक्शन मोशन का चार टाइप के मोशन है। नंबर वन हमें लीनियर मोशन, जो हम क्लास नाइन में, नाइन्थ में स्टडी करेंगे, और कुछ मोशन है जो हम स्टडी नहीं करेंगे, तीन टाइप के। उसमें से एक अब oscillatory motion, number two rotatory motion, number three periodic motion. देखो इस वेक्टर का काम इन चारों मोशन में ही आएगा। वेक्टर आपको काम को इजी बनाएंगे। क्यों समझा रहा हूं? क्योंकि अगर थोड़ा बहुत इंटरेस्ट आपके अंदर है तो आपको जो चीज नॉर्मली समझने में बहुत ज्यादा मुश्किल होगा वो वेक्टर आपको एकदम इजी करके आपके सामने प्लेट में बोले, ले बेटा आ गया तेरे लिए, आ, पिज्जा आ गया, ले खा ले। सिर्फ आपको एक वेक्टर सीखना है। इसका ही फायदा आपको क्लास 11 से मिलना शुरू हो जाएगा। काइनेमेटिक्स में पहुंचते ही आपको हर एक चीज, स्टैटिस्टिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पहुंचोगे, करंट इलेक्ट्रिसिटी में पहुंचोगे, हर एक चीज में वेक्टर घुस जाएंगे। मतलब सारी चीज रिजॉल्व होंगे वेक्टर के, vectorically resolving that this this आपको हमेशा देखने को मिल जाएगा। करंट का, इलेक्ट्रोस्टैट का, एवरीथिंग, कोई पे भी आपको वेक्टर पीछा नहीं छोड़ेंगे। तो सबसे पहले वेक्टर को क्लास 9 से ही सीखने की कोशिश कर लो। इन ऑसिलेटरी मोशन आप लोगों को शायद पता है ना, पता तो होना नहीं चाहिए कि क्लास 9 के बाद है। ऑसिलेटरी मोशन नहीं है कि आप कोई, उम, अगर साउंड का इंस्ट्रूमेंट देखे, उसी तार गिटार इनका जो एक, उम, एक, एक टाइम इंटरवल के बाद वो बैक करके फिर उस जगह पे आते हैं, लेकिन वो फिक्स टाइम इंटरवल नहीं होते हैं। उस टाइप का मोशन को हम ऑसिलेटरी मोशन बोलते हैं। क्लास 9 में नहीं है। रोटेटरी मोशन जो मैंने अर्थ का मोशन दिखाया वो रोटेटरी मोशन में आता है। पीरियोडिक मोशन ए ट्यूनिंग फॉर्क का मोशन, लेकिन इधर फिक्स टाइम इंटरवल के बाद ही वो बार बार रिपीट होता है, तो पीरियोडिक फिक्स टाइम इंटरवल मतलब अगर 2 सेकंड में वो वापस आ रहे जा रहे हैं तो वो पीरियोडिक मोशन। ये तो सारी चीजें रिजॉल्व होगा वेक्टर से। कोई एक भी चीज आप नॉर्मली करने की कोशिश करोगे तो वो मुश्किल होगा। तो ये चीज हमें क्लास 9 में है ही भी नहीं, इनके बारे में इतना डिटेल्स में हम जाएंगे भी नहीं। हमें जो मेन कॉन्सेप्ट जो चाहिए ही चाहिए, मतलब जिसको छोड़ के आगे नहीं बढ़ सकते, इवन क्लास 11 12 में मैं बहुत अच्छी जगह पे पहुंच नहीं सकता हूँ, सिर्फ उस कॉन्सेप्ट में आ रहा हूँ। लीनियर मोशन, लीनियर मोशन एक स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन और नंबर 2 कर्वीलिनियर।
Straight line motion and curvilinear motion. देखो अब स्ट्रेट लाइन मोशन में क्या क्या है। स्ट्रेट लाइन मोशन के अंदर आपको one dimension, two dimension and three dimension. ये थ्री डायमेंशन क्लास नाइन में नहीं है, मैं सिर्फ बताऊंगा आप लोगों को समझाने के लिए और कुछ नहीं। कर्विलिनियर में भी वही वन टू डायमेंशन को ही मैं ज़्यादातर लाऊंगा, थ्री डायमेंशन को एक दो बार लाऊंगा, देख लेना, कोई मुश्किल नहीं होगा, समझ में कोई दिक्कत नहीं होगा। बस तो ये चीज़, इसके बाद ही मैं वेक्टर में जाऊंगा। Suppose a vector is a, vector को रिप्रेजेंट करने के लिए ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है, ए के ऊपर एक एरो कोई इस टाइप का ए, ए वेक्टर का सिंबल होता है। अब ए वेक्टर है क्या चीज? अगर मैंने a vector is equal to two I cap plus three J cap a लिख दिया तो इसका मतलब क्या है, इससे हमें क्या समझ में आ रहा है? इससे हमें ए समझ में आ रहा है कि ए हम टू डी समझा रहे हैं। मैं बता रहा हूं, A vector is equal to two I cap, मैंने अगर ए लिख दिया तो इससे हम ए समझ में आ रही है, वो वन डी समझा रहा हूं। A vector is equal to two I cap plus three J cap plus five K cap, इसको मैं three D three dimension represent कर रहा हूं। A is equal to two I cap, direction is I cap towards x axis. The magnitude is from this to this point is, suppose this to this point is 2 meter and direction is towards I. ठीक है, समझ में आया? देखो और भी क्लियर कर देते हैं। Vector, a vector is represented as magnitude which has both magnitude and direction. Magnitude is, suppose a vector का magnitude मान लो a and the direction is a cap. इसको आप a vector की जगह x vector भी ले सकते हो, x, x cap. आप इनको b बोल सकते हो, b vector is equal to b, b cap. तो अब b vector मैं a से ही लिखते जा रहा हूं, a x b कुछ भी ले लो। A is a vector, normally magnitude and A cap direction of vector A. समझ में आया? ये वेक्टर का मतलब है ए का मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन। जब मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों रहेगा तब आप ए वेक्टर को रिप्रेजेंट कर सकते हो। Same as x same as b. तो इसमें ए वेक्टर का एक्चुअली होता है A is equal to I cap plus J cap plus K cap. A अगर होगा तो ए थ्री डायमेंशनल रिप्रेजेंट करेगा, I cap x direction, J cap Y direction and K cap Z direction, X Y Z. तो मेरा इस केस में A is equal to two I cap, I mean एक स्ट्रेट लाइन मोशन। तो स्ट्रेट लाइन मोशन मैंने जो लिखा था टू टाइप्स, लीनियर मोशन को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया था, एक स्ट्रेट लाइन मोशन, एक कर्व लीनियर मोशन। तो स्ट्रेट लाइन मोशन में मेरा क्या आएगा, A is equal to two I cap, मतलब one D X direction, I cap इस डायरेक्शन में, मैग्नीट्यूड इज टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, मतलब A is equal to, A vector is equal to nine I cap, nine metre, nine magnitude कुछ भी चीजों का हो सकता है, कोई भी चीजों का हो सकता है, एक्सेलरेशन नाइन हो सकता है, वेलोसिटी हो सकता है, कुछ भी चीजों का हो सकता है। ऑब्वियसली वो वेक्टर क्वांटिटी होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप बता दोगे कि मास हो, वो नहीं होगा। तो A is equal to nine I cap, यानी कि मैंने इस एक्स को, एक्स एक्सिस को डायरेक्शन के साथ ये मैंने मेंशन कर दिया। अगर मैंने बताया कि displacement, displacement is equal to two I cap, इसका मतलब क्या है, X direction displacement two, two metre हो सकता है, किलोमीटर हो सकता है, दस मीटर हो सकता है, कुछ भी, टू मान लो इधर किलोमीटर है। तो मैंने जब displacement is a vector quantity, displacement में डायरेक्शन होती है और मैग्नीट्यूड होती है, तो मैग्नीट्यूड भी बता दिया और डायरेक्शन भी बता दिया। तो ऐसे ही हम डिस्प्लेसमेंट को, मतलब डिस्प्लेसमेंट को डिफाइन करते हैं वेक्टरिकली। इसलिए डिस्प्लेसमेंट का डेफिनेशन जब भी आ जाता है, डिस्टेंस जैसे आपको एक स्केलर क्वांटिटी डायरेक्ट बोल देते हो path length, initial point to final point, and displacement के केस में बोलते हो path length, obviously shortest distance from initial point to final point, and the this is the magnitude, displacement का magnitude and direction is mandatory. मतलब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस के साथ साथ बताते हो कि वो मोशन कहाँ से कहाँ तक, मतलब कौन सा डायरेक्शन से कहाँ से कहाँ तक जा रहे हो, घर से स्कूल तक, नहीं कि स्कूल से घर तक आ रहे हो, कि घर से मूवी तक, थिएटर तक, नहीं कि थिएटर से घर तक आ रहे हो। चलो अब मैं वेक्टर का जब ये बता दिया, suppose the vector A is equal to, uh, suppose a vector this 2D में, 2D का केस लेता हूं, x डायरेक्शन y डायरेक्शन कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। आप जैसे x i cap and this y j cap. अब हम जब वेक्टर से रिप्रेजेंट कर देते हैं, मतलब वेक्टरिकली रिप्रेजेंट कर दिया आपने मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, तो होगा एकदम परफेक्ट है, मतलब इससे ब-, बढ़िया और कुछ नहीं हो सकता। मैग्नीट्यूड भी आपने ले लिया और डायरेक्शन भी ले लिया, इधर magnitude and direction. Final result क्या आएगा इस चीज को, तो हम रिजल्टेंट वेक्टर ड्रॉ करते हैं जिसको आर से मान लो डिनोट करते हैं, और इस आर का वैल्यू हम निकाल लेते हैं। तो ये दोनों वेक्टर को आपने बहुत इजीली रिजॉल्व कर देते हो। जैसे मैंने पहले अर्थ में अभी पहुंच जाते हैं, जो अर्थ का रोटेशन था, ए था मेरा centripetal force towards centre and A मेरा था सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो अब इस सेंट्रीपेटल फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स दोनों को अगर मैं रिजॉल्व करूंगा, तो अगर आप नॉर्मली ट्राई आप इधर वेक्टर का कॉन्सेप्ट लाएंगे तो देखिए कितना इजी हो गया। इसलिए मैंने आप लोगों को इतना टाइम से जो क्लास 9 में नहीं भी है फिर भी समझाया कि कोई भी चीज़ को समझो जो इजी, बहुत इजी हो जाएंगे फ्यूचर में जाके। तो मेरा ए मान लो कि थ्री आई कैप है ना, ऐसे नहीं देते, ए वेक्टर ए कर देते हैं, वेक्टर बी, तब आपको रिजॉल्व करके सिर्फ आर वेक्टर का वैल्यू निकालना है, वेक्टर आर का वैल्यू निकालना है, तब आप बता दोगे बाकी इनसे जो भी निकलेंगे। और ए आर का वैल्यू निकालने के लिए ट्रिगोनोमेट्री आपको जाननी पड़ेगी जो क्लास 10 से वो शुरू होता है। क्लियर? मून का रोटेशन ऐसे ही सेम, आपको कोई भी चीज निकालना है वेक्टरिकली रिजॉल्व, रिजॉल्व करके रिजल्टेंट से बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको इधर से मिल जाएगी। टेंजेंट, टेंजेंट के मिल जाएंगे, फोर्स, कितना फोर्स अप्लाई हुआ है क्या है, बहुत बहुत सारे इंफॉर्मेशन इधर से बहुत इजीली वेक्टर एनालिसिस से आपको निकल के आ जाएगा। वेक्टर का मेन जितना कॉन्सेप्ट आपको जानना चाहिए था क्लास लेवल में इतना ही है, इससे आगे जाके आप जानोगे, इससे ज़्यादा और नहीं जानना है, क्योंकि अगर आर का वैल्यू निकालनी है तो ऑब्वियसली ट्रिगोनोमेट्री जानना ही पड़ेगा। चलो, तो वेक्टर स्केलर मेरा कंप्लीट हो गया।
अब इस चैप्टर के ऊपर कोई क्वेश्चन था, कुछ न्यूमेरिकल्स था एनसीईआरटी के एक्सरसाइज में। आ, मेरे ख्याल से एक बार बता देता हूँ, कुछ एक क्वेश्चन था, एग्जैक्टली तो पता नहीं, मैं हिंट दे देता हूँ। एक क्वेश्चन इस टाइप का था कि डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकता है क्या? यस, ऑब्वियसली डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकती है। और नंबर टू, और एक displacement should be zero if an object comes to its initial position. A number two, और एक क्वेश्चन इस टाइप का था कि कोई एक फार्मर है, फार्मर 40 सेकेंड्स में एक चक्कर लगा सकता है। मीनिंग शायद ऐसा था, दूसरा मीनिंग होगा तो वो अलग है, मतलब ये मीनिंग इस मीनिंग के हिसाब से मैं कर देता हूँ। उस क्वेश्चन में थोड़ा, हम्म, थोड़ा डबल मीनिंग हो रहा है, क्वेश्चन क्लियर नहीं है तो वो देख लेना। आ, 40 सेकेंड्स है, 40 सेकेंड्स में वो एक चक्कर कंप्लीट कर सकते हैं। ये 10 मीटर का बाउंड्री है, 10 metre, 10 metre, 10 metre. Farmer इस स्क्वायर बाउंड्री को, आ, 40 सेकेंड्स में चक्कर लगा सकता है, तो 2 मिनट 20 सेकेंड्स में वो कहाँ पहुँचेंगे? तो ऑब्वियसली 2 मिनट 20 सेकेंड्स को अगर मैं सेकेंड्स में कन्वर्ट करूँगा तो 2 into sixty, one twenty plus twenty, one forty seconds. अब 140 सेकेंड्स मतलब ए-, एक 40 सेकेंड्स में एक चक्कर, फिर दूसरा 40 सेकेंड्स में दो चक्कर, मतलब 80 सेकेंड्स में दो चक्कर, 120 सेकेंड्स में तो farmer, hmm, complete 3 round in, uh, 120 second. ठीक है, तो अगर ए बी सी डी है तो फार्मर ने फिर वापस ये आ जाएगा 120 सेकेंड में। अब नेक्स्ट 20 सेकेंड में फार्मर कितना कहाँ तक पहुँचेंगे? Half of the boundary, half of the boundary मतलब ए पोजीशन पर पहुँचेंगे, ए बन गया आपका। तो मैं इस चीज को डिस्प्लेसमेंट बताने के लिए बताया गया है, तो displacement shortest distance between this, मतलब ए सी का डिस्टेंस बताना है और डायरेक्शन ऑब्वियसली मेंशन करना है। तो डायरेक्शन उधर पूछा नहीं, मैग्नीट्यूड होगा शायद, डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड पूछा है, मतलब डिस्प्लेस का मैग्नीट्यूड मतलब ए आई कैप जो मैंने आपको बताया, तो सिर्फ ए पूछा गया, डायरेक्शन नहीं पूछा गया, तो आपको सिर्फ मैग्नीट्यूड बताना है। मैग्नीट्यूड मतलब डिस्टेंस का भी तो मैग्नीट्यूड ही होता है, तो आपको इस बहुत मुश्किल से डायरेक्शन नहीं निकालनी है, उम, क्योंकि क्लास 9 में तो है ही नहीं, इसलिए सिर्फ इतना बता देना है। तो देखो 10 मीटर 10 मीटर अगर इसको मुझे निकालना है तो A C is equal to what, Pythagoras theorem से अब root under ten square plus ten square is equal to root under two hundred ten root two, ये मीटर में होगा 10 मीटर, तो A C is equal to this metre, ये मीटर निकल जाएगा। लेकिन मेरा ये न्यूमेरिकल, अ, समझाने का बात यही है कि अगर आपको ये इतना मीटर लिख रहे हो डिस्प्लेसमेंट, जब ये मैग्नीट्यूड बताता है तब, अगर मैग्नीट्यूड, अ, बताता है, magnitude, magnitude of displacement is magnitude of displacement ten root two metre. अगर नॉर्मल में डिस्प्लेसमेंट लिखूंगा तो क्लास 9 में अगर टेन रूट टू लिख दोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बट फ्यूचर में आगे जाके आप कोई भी वेक्टर क्वांटिटी को ऐसे टेन रूट टू मीटर नहीं लिख सकते हो, उसके साथ आपको डायरेक्शन मेंशन करना पड़ेगा, नहीं तो बोलना पड़ेगा magnitude of the displacement is this. और अगर सिर्फ डिस्प्लेसमेंट लिख रहे हो तो this two words, the two words the corner of, corner of, corner of the square boundary at point A to C, तब जाके आप प्रॉपरली डिफाइन कर पाओगे। टुवर्ड्स द बाउंड्री क्यों, डायरेक्शन देख लो, A direction, A direction, A direction, तो ए जब हो गया मेरा ए डायरेक्शन मिल गया। इसको अगर मैं ऐसे रिजॉल्व करूं, ए डायरेक्शन, ए डायरेक्शन, ठीक है, ए बी सी डी इस पॉइंट से ले लो, ए था बी, ए ये ए सी, तो B to A, A to C and C to B, C to B, ये गलत है, डायरेक्शन एक बहुत बड़ी चीज है, from point A to C. ठीक है, और कुछ एक दो क्वेश्चन था वो बहुत इजी था, वो देख लेना। इसके बाद LEVEL-03 की यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म मोशन, उन सब का न्यूमेरिकल आएगा, कॉन्सेप्ट उसके साथ न्यूमेरिकल, थोड़ा हार्डर लेवल न्यूमेरिकल, तैयार रहना। चलो आज के लिए इतना ही, बाय बाय।